नमस्कार। सूचना एवं जनसंपर्क विभाग की प्रस्तुति Himachal Bulletin में आपका स्वागत है। पेश है आज के समाचार। हिमाचल प्रदेश मंत्रिमंडल की बैठक आज शिमला में मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर की अध्यक्षता में आयोजित हुई। मंत्रिमंडल की बैठक में जल शक्ति विभाग में 2322 कार्यकर्ताओं की नियुक्ति करने का निर्णय लिया गया। इनमें विभागीय पैरा कार्यकर्ता नीति के अंतर्गत 718 पैरा पंप ऑपरेटर, एक सौ बासठ पैरा फिटर्स और 1442 बहुउद्देशीय कार्यकर्ता शामिल हैं। यह चार सौ छियासी पेयजल और 31 सिंचाई योजनाओं का संचालन करेंगे। मंत्रिमंडल ने बिलासपुर जिला के झंडूता में लोक निर्माण विभाग का नया मंडल खोलने और विभाग के घुमारवीं मंडल के अंतर्गत बरठी, झंडूता और कलोल को इसके नियंत्रण में लाने के अतिरिक्त आवश्यक पद सृजित करने का निर्णय लिया। बैठक में राष्ट्रीय एम्बुलेंस सर्विस 108 के सुचारू संचालन के लिए विशेष अंतरिम उपाय के रूप में समझौता प्रावधानों के ऊपर प्रावधान करने और जीवी के ईएमआरआई के कर्मचारियों को अंतरिम वेतन का भुगतान करने का निर्णय लिया गया। मंत्रिमंडल ने हिमाचल प्रदेश वार अवार्ड्स एक्ट 1972 की धारा 3 में संशोधन का निर्णय लिया ताकि युद्ध जागीरों का अनुदान पांच हजार रुपए से बढ़ाकर सात हजार रुपए प्रतिवर्ष किया जा सके। बैठक में कांगड़ा जिला के शाहपुर में नगर पंचायत के गठन को स्वीकृति प्रदान की गई और इसके लिए विभिन्न श्रेणियों के सात पद सृजित करने का निर्णय लिया गया। मंत्रिमंडल ने मंडी जिला की नगर पंचायत सरकाघाट को नगर परिषद के रूप में स्तरोन्नत करने का निर्णय लिया ताकि शहर की बेहतर योजना तैयार की जा सके। कोविड 19 महामारी और लॉकडाउन के उपरांत प्रदेश के पुष्प उत्पादकों को मार्च से मई 2020 में फूलों के परिवहन के लिए सुविधा न मिलने के कारण लगभग 15 करोड़ 77 लाख रुपए का नुकसान उठाना पड़ा है। मंत्रिमंडल ने सहायता प्रदान करने की दृष्टि से प्रभावित पुष्प उत्पादकों को 4 करोड़ रुपए की सहायता प्रदान करने के दिशा निर्देशों को स्वीकृति प्रदान की। बैठक में टोल नीति 2020-21 में परिवर्तन कर उन सभी व्यक्तियों को टोल पट्टों के आवंटन की निविदा एवं नीलामी प्रक्रिया में भाग लेने की अनुमति प्रदान की गई, जिन्होंने वर्ष 2019-20 में टोल पट्टे की लंबित राशि अदा कर दी है। मंत्रिमंडल ने राजकीय पॉलिटेक्निक महाविद्यालय सुंदरनगर जिला मंडी में अंग्रेजी विषय के एक प्रवक्ता और राजकीय पॉलिटेक्निक महाविद्यालय रोहड़ू में मॉडर्न ऑफिस प्रैक्टिस के एक एक पद को अनुबंध आधार पर भरने की स्वीकृति प्रदान की। श्री कृष्ण जन्माष्टमी के पावन अवसर पर मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने प्रदेशवासियों को शुभकामनाएं दी हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि जन्माष्टमी का पावन पर्व देश भर में हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। उन्होंने कहा कि भगवान श्री कृष्ण की शिक्षाएं व दर्शन आज के संदर्भ में बहुत प्रासंगिक हैं। मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने कहा कि श्रीमद् भगवत गीता के दर्शन ने संपूर्ण विश्व का ध्यान आकर्षित किया है। श्रीमद् भगवत गीता हिंदू धर्म ग्रंथों व दर्शन का सार है और सभी के लिए सफल जीवन जीने का मार्गदर्शन सिद्धांत भी।
सोलन जिला के बद्दी की सुश्री मुस्कान जिंदल ने आज शिमला में मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर से भेंट की। सुश्री मुस्कान जिंदल ने संघ लोक सेवा आयोग की सिविल सेवा परीक्षा उत्तीर्ण कर पूरे देश में सतासीवां रैंक हासिल किया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि हिमाचल के लिए यह गौरव का विषय है कि केवल 22 वर्ष की उम्र में मुस्कान जिंदल ने ये मुकाम हासिल किया है। इससे प्रदेश के अन्य युवाओं को भी प्रेरणा मिलेगी। मुख्यमंत्री ने सुश्री मुस्कान जिंदल के उज्जवल भविष्य की कामना की। Himachal Pradesh stone crusher owners welfare association के अध्यक्ष श्री अजय राणा ने एसोसिएशन की ओर से आज शिमला में मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर को मुख्यमंत्री राहत कोष के लिए 11 लाख रुपए का चेक भेंट किया। मुख्यमंत्री ने अंशदान के लिए आभार व्यक्त किया। प्रदेश में कोरोना संक्रमण की जाँच के लिए आज दो हज़ार दो सौ उनचास लोगों के सैंपल लिए गए, जिनमें से 543 लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव पाई गई है, जबकि 1705 लोगों की रिपोर्ट आना बाकी है। अभी तक एक लाख अड़सठ हज़ार सात सौ अठारह लोगों की जाँच की जा चुकी है, जिनमें से एक लाख तिरसठ हज़ार तीन सौ चौंतीस सैंपल की जाँच नेगेटिव पाई गई है। प्रदेश में कुल तीन हज़ार चार सौ इक्यासी लोगों में कोरोना वायरस के संक्रमण की पुष्टि हुई है, जिनमें से 2231 लोग इस बीमारी से ठीक हो चुके हैं और 1206 व्यक्ति उपचाराधीन हैं। Himachal Bulletin देखने के लिए सब्सक्राइब करें YouTube channel DPR Himachal, follow करें ट्विटर पर एट डीपीआरएचपी, लाइक करें Facebook page information and public relations department Himachal Pradesh. इस अंक में इतना ही, कल फिर होगी मुलाकात, दीजिए इजाजत, नमस्कार।